वेलकम गाइस, कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे होंगे। साथियों, बहुत सारे कमेंट आते हैं कि सर html के कितने वीडियो हो रहे हैं। देखिए, मैं अपनी तरफ से वीडियो नहीं बना रहा हूँ, ना ही मैं html को अपनी तरफ से बढ़ा रहा हूँ। देखिए, html में जितना काम होता है, जितनी टैग्स होती हैं, वो टैग्स तो देखो करवानी है। यदि आप बिगिनर्स से कंप्लीट पूरा पूरा html सीखना चाहते हैं तो आपको सारी टैग्स जानना ज़रूरी है। वैसे मैं आपको बता दूं, इस वीडियो के बाद लगभग आठ या सात टैग और बची हैं जो मैं आपको करवाऊंगा। आज के वीडियो में हम सीखेंगे abbr tag. देखिए, abbr tag क्या होती है? ये एक एब्रीवेशन टैग होती है। जिस प्रकार आप गूगल में सर्च करते हैं, कोई भी एक आपने कीवर्ड डाल दिया एच पी, तो गूगल क्या करता है, उसकी फुल फॉर्म के हिसाब से निकाल के दिखा देता है, हरियाणा प्रदेश या हरियाणा पुलिस, इस हिसाब से। इसी प्रकार हम html में हमने कोई शॉर्ट फॉर्म लिखी है और उसकी फुल फॉर्म हम डिस्प्ले कराना चाहें तो हम एब्रीवेशन टैग का यूज़ करते हैं। किस प्रकार करेंगे ये सीखेंगे प्रैक्टिकली, तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो आज के चैप्टर में हम पढ़ेंगे एब्रीवेशन टैग के साथ साथ एक और टैग। तो जैसा कि मैंने बताया कि एब्रीवेशन टैग का काम होता है कि कोई भी शॉर्ट फॉर्म है उसकी फुल फॉर्म डिस्प्ले कराना। आप लोग जब भी कोई शॉर्ट फॉर्म सर्च करते हैं तो गूगल सर्च इंजन क्या करता है, उसको फुल फॉर्म दिखाता है उसकी, है ना। इसी प्रकार हमने किसी भी शॉर्ट फॉर्म की फुल फॉर्म दिखानी है तब हम यूज़ करते हैं एब्रीवेशन टैग का। तो मैं यहाँ पे एक टैग लिख लेता हूँ। मैं करता हूँ सबसे पहले तो हेडिंग वन, इसके अंदर कोई भी वर्ड मैंने करेक्टर टाइप कर दिया और एक पैराग्राफ ले लेते हैं हम। ठीक है, मैंने एक ये छोटा सा पैराग्राफ लिखा है, मैं इसको सेव कर लेता हूँ और यहाँ पे करते हैं हम आके रिफ्रेश, और पैराग्राफ को भी मैंने क्लोज नहीं किया था, इसको भी क्लोज कर लेते हैं, राइट। यहाँ पे मैंने टाइप किया है कि hello my YouTube channel name is C G G and you are learning H T M L. अब हम इनकी फुल फॉर्म यहाँ पे देखना चाहते हैं, तब हम यूज़ करेंगे एब्रीवेशन टैग का। जैसे कि ये वाला वर्ड है, इसकी फुल फॉर्म शो करानी है तो हम इस वर्ड के सामने आएंगे और यहाँ पे कर देंगे ए वी बी आर, और इसके तुरंत बाद हम इसको कर देंगे क्लोज, और एक हमने इस वर्ड की फुल फॉर्म शो कराना है तो यहाँ भी हम कर देंगे ए बी बी आर, और इसके बाद भी हम इस टैग को कर देंगे क्लोज। ठीक है, सेव करेंगे और यहाँ पे आके रिफ्रेश करेंगे तो देखिए यहाँ पे इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसकी एक एट्रीब्यूट होती है, वो हमने यहाँ पे डालनी होती है, वो होती है टाइटल, और इक्वल करके हम यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म कर देंगे कि इसकी फुल फॉर्म है Computer Gyan Guruji, राइट। इसी प्रकार हम यहाँ पे आएंगे और इसके अंदर भी हम लिख देंगे टाइटल में ये है हाइपर टेक्स्ट markup language, right, और सेव कर लेंगे इसको। अब यहाँ पे आके करते हैं हम रिफ्रेश इसको, और अब आप देखोगे यहाँ पे देखो कुछ डॉटेड लाइन सी नज़र आ रही है ना एब्रीवेशन के लिए। हम इस वर्ड के ऊपर माउस को जैसे लेके जाएंगे तो यहाँ पे देखो ये इसकी फुल फॉर्म डिस्प्ले करा रहा है computer gyan guruji, और इसके ऊपर आएंगे तो इसकी फुल फॉर्म डिस्प्ले कराएगा। इसी प्रकार दूसरी टैग होती है, वो होती है एक्रोनिम टैग। एक्रोनिम टैग भी as it is abbreviation tag की तरह काम करेगी, जो कि मैं आज दूसरी टैग आपको बताने वाला था। हमने क्या करना है, हमने सिर्फ जो एब्रीवेशन टैग है इसकी जगह यदि हम एक्रोनिम टैग लिख दें और एक्रोनिम को ही हम यहाँ पे क्लोज करेंगे एब्रीवेशन की जगह पे और सेव करके इसको रिफ्रेश करते हैं हम यहाँ पे, तो देखो यहाँ अभी भी ये फुल फॉर्म यहाँ पे डिस्प्ले करेगा। सेम टू सेम जैसे एब्रीवेशन काम करता है ऐसे ही एक्रोनिम काम करता है। जिस भी शॉर्ट फॉर्म की आपने फुल फॉर्म डिस्प्ले करानी है तो वहाँ पे आप एब्रीवेशन लगा सकते हैं ए बी बी आर, या फिर एक्रोनिम लगा सकते हैं, राइट।
आशा करूंगा वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहें, हमारे वीडियोज़ को अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।